Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, न्यू प्रैक्टिस का यह 36वां वीडियो है। जैसे कि मैं MP work 23, UPTGT PGT, UPLT grade, BPSC TRE 4 and सभी प्रकार के फिजिकल एजुकेशन कंपटीशन एग्जाम के लिए डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करा रही हूँ दोस्तों। और जैसा कि BPSC TRE 3 का जैसे ही रिजल्ट कंप्लीट होता है और वैसे ही जस्ट तो आपका BPSC TRE 4 आएगा और नवंबर के अंदर इसका एग्जाम भी करा लिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों चुनाव होना है विधानसभा का बिहार में 2025 में, तो अवश्य कराएगा, इसलिए आप लोग रेडी रहिए। और जो UP TGT PGT and LT grade अभी तक इतना समय तक डिले है तो वो भी अब कराएगा ही, जितना समय बीत रहा है तो उसका भी समय आएगा। तो आप लोग तैयारी में लगे रहिए तो सफलता जरूर मिलेगी। तो चलते हैं समय नष्ट न करते हुए आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, शरीर क्रिया विज्ञान से आप क्या समझते हैं? What do you learn from physiology? तो दोस्तों जब क्रिया विज्ञान की बात करें तो फंक्शंस पे, बॉडी फंक्शंस पे जाइएगा, और जबकि रचना विज्ञान एनाटॉमी की बात करें तो बॉडी स्ट्रक्चर पे जाइएगा, तो कभी गलती नहीं होगा। ठीक है, तो फंक्शंस ऑफ ह्यूमन बॉडी, तो फंक्शंस ऑफ ह्यूमन बॉडी न मान करके यहाँ पे आपको देखना है कि यहाँ पे मानव शरीर की क्रिया, functions of human body, and D है functions of all parts of human body. ठीक है, तो अगर डी वाला ऑप्शन नहीं रहता तो बी वाला ऑप्शन 100% राइट रहता, बट ज़्यादा बेटर यहाँ पे डी वाला ऑप्शन लग रहा है कि functions of all parts of human body, यानी मानव शरीर के सभी भागों के कार्य, यानी कि शरीर क्रिया विज्ञान में मानव शरीर के सभी संस्थानों के कार्यों तथा उसके परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। वास्तव में मानव शरीर क्रिया विज्ञान के द्वारा ही, यानी फिजियोलॉजी के द्वारा ही हमें यह पता चलता है कि हमारे शरीर के सभी अंग आपसी तालमेल के साथ किस प्रकार कार्य करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मानव शरीर क्रिया विज्ञान के परिणाम स्वरूप ही हमें मानव हृदय के द्वारा किए गए जाने वाले कार्यों का अध्ययन पता चलता है। दोस्तों हृदय का स्ट्रक्चर कैसा है, कितने पार्ट्स हैं, ये सभी हमको एनाटॉमी में बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में पता चलेगा एनाटॉमी में, जबकि वो कैसे फंक्शंस करता है, कैसे कार्य करता है, वो फिजियोलॉजी यानी क्रिया विज्ञान में पता चलता है। क्वेश्चन नंबर 2 है, तैराकी में कितने प्रकार की प्रतियोगिताएं होती हैं? How many types of competition are there in swimming? तो दोस्तों मुख्य रूप से 4 प्रकार की होती हैं। तैराकी में जो होती हैं मुख्य रूप से 4 प्रकार की होती हैं।
कौन कौन सी? फ्री स्टाइल जिसे हम क्रॉल स्ट्रोक भी बोलते हैं, दूसरा बैक स्ट्रोक, तीसरा ब्रेस्ट स्ट्रोक, चौथा बटरफ्लाई स्ट्रोक। तो इसमें सबसे तेज तकनीक होता है आपका फ्री स्टाइल क्रॉल स्ट्रोक, उसके बाद बटरफ्लाई स्ट्रोक, फिर बैक स्ट्रोक, फिर सबसे लास्ट में धीमा होता है आपका ब्रेस्ट स्ट्रोक। क्वेश्चन नंबर 3 है, अध्यापन योजना क्यों जरूरी है? Why is practice plan necessary? तो दोस्तों अध्यापन योजना इसलिए जरूरी है कि जो विद्यमान कक्षा की तैयारी है उसको पूरा करने के लिए, ठीक है। तो कक्षा में अध्यापन कार्य करते समय किसी तरह की कोई समस्या उत्पन्न न हो, इसलिए कक्षा में जाने से पूर्व अध्यापन योजना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 4 है, सभी अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताएं इसके नियमों के अधीन होनी चाहिए। All international competition should be subject to the rules of. तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय की बात बोला है तो यहाँ पे IAAF हो जाएगा। जो एथलेटिक्स की जितने भी अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताएं होती हैं IAAF के रूल्स के हिसाब से होते हैं, यानी कि international amateur athletics federation, international amateur athletic federation, international amateur athletic federation. लेकिन एमेच्योर हटा करके रख दिया गया है international association of athletic federation, जिसकी स्थापना विश्व एथलेटिक्स संघ की 1912 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर जो है वो मोनाको देश में है। और दोस्तों जैसे कि वर्तमान में इसका नाम बदल करके दिसंबर 2019 में WA यानी वर्ल्ड एथलेटिक्स कर दिया गया है। जबकि भारतीय एथलेटिक्स संघ जो है IAFI athletics federation of India, इसकी स्थापना 1946 में बेंगलुरु में हुआ है, हेडक्वार्टर नई दिल्ली है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 5 है, अपील कमेटी की जूरी में शामिल होने चाहिए। तो दोस्तों अपील कमेटी की जूरी में 3 से कम तथा 5, समानतः 3 से कम तथा 5 से अधिक सदस्य नहीं होना चाहिए। कम से कम 3 और ज़्यादा से ज़्यादा 5 से अधिक नहीं होना चाहिए। व्यवस्थापक समिति इन सदस्यों का क्या करती है? चयन करती है। क्वेश्चन नंबर 6 है, महिला 100 मीटर बाधा दौड़ में महिला बाधाओं की ऊंचाई कितनी होती है? What is the height of the hurdles in women's 100 metre hurdles? तो दोस्तों इसमें महिला 100 मीटर बाधा दौड़ में बाधाओं की जो ऊंचाई होती है 0.84 मीटर होती है। कितनी होती है? 0.84 मीटर।
जैसा कि बाधा दौड़ में 110 मीटर पुरुष के लिए होता है, 100 मीटर बाधा की महिला के लिए, और 400 मीटर पुरुष के लिए और महिला के लिए दोनों के लिए होता है। लेकिन जब बाधा की ऊंचाई की बात करेंगे तो 110 मीटर पुरुष के लिए होता है 1.067 मीटर और 100 मीटर महिला के लिए ऊंचाई होता है 0.84 मीटर एंड 400 मीटर पुरुष के लिए 0.914 मीटर, 400 मीटर महिला के लिए 0.762 मीटर। और सभी में बाधाओं की संख्या 10 होती है। क्वेश्चन नंबर 7 है, मैराथन दौड़ की मानक दूरी क्या होती है? The standard distance for of a marathon race. तो आप सबको पता है 42.195 किलोमीटर। दोस्तों इजी से इजी क्वेश्चन गलती होता है, कभी कभी हमेशा याद रहने वाला क्वेश्चन भी गलती हो जाता है, इसलिए ऐसे क्वेश्चन को भी ऐड कर लेती हूँ। तो मैराथन की दूरी कितनी होती है? 42.195 किलोमीटर यानी 26 मील 385 गज। क्वेश्चन नंबर 8 है, ऊंची कूद प्रतियोगिता का लैंडिंग क्षेत्रफल होना चाहिए। The landing area for high jump competition should be. तो दोस्तों ऊंची कूद प्रतियोगिता का जो लैंडिंग एरिया होता है, अवतरण क्षेत्र होता है हाई जंप का 5 × 3 मीटर का होता है। कितना होता है? 5 × 3 मीटर का होता है। जो हाई जंप का लैंडिंग एरिया 5 × 3 मीटर का होता है, जबकि ट्रिपल जंप जो होता है, पोल वाल्ट जो होता है 5 × 5 मीटर का होता है। हाई जंप का लैंडिंग एरिया 5 × 3 मीटर का होता है और जो खंभों के बीच की दूरी होती है 4 से लेकर 4.04 मीटर तक होता है। जो क्रॉस बार होता है उसकी लंबाई 4 से लेकर 4.2 मीटर होता है और क्रॉस बार का जो भार होता है 2 kg का होता है, जबकि पोल वाल्ट बांस कूद में क्रॉस बार का भार 2.25 kg होता है। दोनों में बस 0.25 ग्राम का अंतर है। क्वेश्चन नंबर 9 है, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला प्रतियोगी कौन है? Who is the first Indian female competitor to win a gold medal in Asian Games? तो दोस्तों वो हैं आपके कमलजीत सिंह संधू। कौन है? कमलजीत सिंह संधू एशियाई खेलों में 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। और वो कब जीती है दोस्तों? उन्होंने 400 मीटर दौड़ में 1970 बैंकॉक एशियन गेम में स्वर्ण पदक जीता था। क्वेश्चन नंबर 10 है, शॉर्ट पुट वृत्त का भीतरी व्यास कितना होता है? तो यहाँ पे दोस्तों भीतरी व्यास पूछा है, ठीक है, ये आपका भीतरी व्यास हो गया, तो कितना होता है? 2.135 मीटर, ठीक है। तो जैसे कि आपका हो गया शॉर्ट पुट, हैमर थ्रो, इन दोनों का जो भीतरी व्यास होता है सर्कल का वो 2.135 मीटर होता है, जबकि डिस्कस थ्रो चक्का फेंक का गोले के अंदर का जो व्यास होता है 2.50 मीटर होता है, और जबकि जेवलिन थ्रो में 8 मीटर होता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 11 है, ओलंपिक खेल 1992 में 100 मीटर पुरुष के विजेता थे। Who was the winner 100 metre men in Olympic Games 1992? तो दोस्तों 1992 में 100 मीटर पुरुष के विजेता थे लिनफोर्ड क्रिस्टी। कौन थे? लिनफोर्ड क्रिस्टी, याद रखिएगा, जो ब्रिटेन के थे। क्वेश्चन नंबर 12 है, निम्न में से कौन ओलंपिक खेल समाप्ति की घोषणा करता है? Who among the following declare the end of Olympic Games? दोस्तों ओपनिंग में, ओपन के समय, उद्घाटन के समय जो है ओलंपिक की घोषणा करता है। शुरुआती ओलंपिक की उद्घाटन की घोषणा जो है मेजबान देश का राष्ट्रपति या अध्यक्ष करता है, जबकि समापन की घोषणा IOC का अध्यक्ष करता है। इंडियन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, विश्व ओलंपिक संघ के अध्यक्ष जो है करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के जो अध्यक्ष होते हैं वो समापन की घोषणा करते हैं। समापन के समय, समापन कैसे होता है? सबसे पहले स्टेडियम में मार्च होता है, मैदान के बीच सब एकत्र होते हैं। फिर समापन के समय तीन ध्वज फहराए जाते हैं, याद रखिएगा। सबसे पहले यूनान के ध्वज को वहाँ के राष्ट्रगान की धुन के साथ बजाया जाता है। फिर दूसरे नंबर पर मेजबान देश के ध्वज को वहाँ की राष्ट्रगान की धुन के साथ बजाया जाता है। फिर तीसरे नंबर पर अगले देश का ध्वज वहाँ की राष्ट्रगान के साथ बजाया जाता है जहाँ अगला ओलंपिक होगा। ओलंपिक की समापन की घोषणा IOC का अध्यक्ष यानी चेयरमैन करता है और फिर ओलंपिक ध्वज को नीचे उतारा जाता है, जिसे IOC का अध्यक्ष नगर के गवर्नर या मेयर को सौंपता है। वह उसे अगले ओलंपिक आयोजन तक सुरक्षित रखता है। क्वेश्चन नंबर 13 है, तंत्रिका तंत्र में जोड़ को कहा जाता है। The connection in the nervous system is called. तो दोस्तों तंत्रिका तंत्र, जैसे कि आप जानते हैं, तंत्रिका तंत्र का इकाई जो है न्यूरॉन होता है। क्या होता है? न्यूरॉन में सेल बॉडी बीच में होता है, ये सब आपका डेंड्राइट्स होते हैं, ठीक है, डेंड्राइट्स जो संदेश को प्राप्त करके सेल बॉडी की ओर ले जाते हैं। फिर उससे एक एक्सॉन निकलता है, ठीक है, एक्सॉन, और एक्सॉन क्या करता है? सेल बॉडी से संदेश को दूसरे न्यूरॉन तक ले जाते हैं। तो यहाँ पे जो है आपका एक्सॉन क्या करता है? दूसरे न्यूरॉन तक संदेशों को ले जाता है, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक या मांसपेशियों तक ले जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक्सॉन दूसरे न्यूरॉन के डेंड्राइट से जुड़ता है, इसे हम संयुग्मन या ठीक है, तंत्रिका तंत्र में जोड़ को क्या कहा जाता है? तो तंत्रिका तंत्र में जोड़ को हम साइनेप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? साइनेप्स कहते हैं, संयुग्मन। ठीक है, संयुग्मन। यहाँ पे कंजंक्शन नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे इंग्लिश में साइनेप्स होगा। क्या होगा? संयुग्मन, संयुग्मन यानी साइनेप्स। ठीक है, SYNAPSE, synapse. ठीक है, यहाँ ट्रांसलेशन गलत हुआ है, कंजंक्शन। ठीक है, संयुग्मन यानी साइनेप्स होगा। यह एक्सॉन एवं डेंड्राइट्स के बीच की संधि को कहते हैं। एक्सॉन और डेंड्राइट्स के बीच की संधि को हम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है, योग एक तत्व के रूप में क्या आत्मनियंत्रण की एक प्रक्रिया है जिसमें कोई व्यक्ति अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करने में सक्षम हो जाता है और मानसिक एकाग्रता को बाधित करने वाली बाहरी वस्तुओं द्वारा इंद्रियों में कोई हरकत नहीं होती। तो दोस्तों, इस प्रकार के process control in which person able to control his sense and there in no disturbance the sense by external objects that disturb mental concentration. तो दोस्तों, इस प्रकार के जो अपने आप को आत्मनियंत्रण करने की प्रक्रिया और इंद्रियों को बस में करने की प्रक्रिया और बाहरी वस्तुओं से इंद्रियों को कोई हरकत नहीं होती है, तो इसे हम कहते हैं प्रत्याहार। ठीक है, जैसे कि आप जानते हैं महर्षि पतंजलि ने ग्रंथ लिखा है योग सूत्र, और उसमें उन्होंने शरीर, मन और आत्मा की शुद्धि के लिए 8 चरण बताए हुए हैं, जिसे हम अष्टांग योग कहते हैं। ये 8 चरण हैं: यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। जो शुरुआत के 5 हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, ये बहिरंग साधन है, और लास्ट के जो 3 हैं, धारणा, ध्यान, समाधि, अंतरंग यानी सूक्ष्म साधन है। तो इसके बारे में आप जानने के लिए योग वाले Playlist में जाइए, जिसमें मैंने योग से ऐसे वीडियो बनाए हैं उससे बाहर क्वेश्चन पूछता ही नहीं है, उसी से काम आपका चल जाता है। क्वेश्चन नंबर 15 है, क्रिकेट के खेल में आमतौर पर प्रयुक्त शब्द सन्ड्री का क्या अर्थ है? तो दोस्तों, इस सन्ड्री का अर्थ है ऑस्ट्रेलिया में प्रयुक्त एक शब्द है जिसका मतलब होता है एक्स्ट्रा, यही इसका अर्थ होता है, एक्स्ट्रा का समानार्थी शब्द है। क्वेश्चन नंबर 16 है कि स्वास्थ्य संबंधी दक्षता का प्रमुख घटक है। What is the main component of health related fitness? तो दोस्तों, हेल्थ रिलेटेड फिटनेस का मेन कंपोनेंट्स है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फिजिकल फिटनेस है क्या कहते हैं, daily routine work without any fatigue, daily के वर्क को बिना थकावट के संपन्न करना और आपत्ति के समय एक्स्ट्रा एनर्जी ही बचा के रखना, इसी को हम फिजिकल फिटनेस कहते हैं।
ये दो प्रकार का होता है, health related physical fitness and motor skill related physical fitness. जो हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस होता है उसमें आपका muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition आता है। तो यहाँ पे जो motor skill related physical fitness होता है उसके अंतर्गत strength, endurance, flexibility, speed, coordination आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका यहाँ पे cardiovascular endurance, body composition, muscular strength and flexibility, इस चारों जो है हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के घटक हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे इन चारों में सबसे मुख्य होता है आपका कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस। कौन होता है सबसे मुख्य? Cardiovascular endurance. Cardiovascular endurance कहते किसे हैं? यह हृदय व फेफड़ों की वह क्षमता होती है जो किसी क्रिया या अभ्यास के दौरान प्रभावी रूप से अपने को व्यवस्थित कर लेती है। यह क्रिया लंबे समय की होती है जो थकान की स्थिति में भी की जाती है। क्वेश्चन नंबर 17 है, ओलंपिक में सबसे पहले किस वर्ष भारत का राष्ट्रीय गान बजाया गया? In which year was the Indian national anthems played for the first time in the Olympics? तो दोस्तों 1948 लंदन ओलंपिक में सबसे पहले भारत का राष्ट्रीय गान बजाया गया था। क्वेश्चन नंबर 18 है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्वास्थ्य की संकल्पना अभिकेंद्रित है। World Health Organization concept of health is centred on. तो दोस्तों ये आपके क्या कहते हैं कि केवल शरीर से तंदुरुस्त होना ही स्वास्थ्य नहीं है, रोगों से मुक्ति होना ही स्वास्थ्य नहीं है, अपितु यह फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक रूप से पूर्ण रूप से स्वस्थ होना ये स्वास्थ्य मानते हैं। यह पूर्ण तंदुरुस्ती के साथ एक अर्थ के रूप में स्वास्थ्य इनकी स्वास्थ्य की संकल्पना है। Health as a sense of complete well being. इसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुआ था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। क्वेश्चन नंबर 19 है, वयस्क मनुष्य में नब्ज दर का रेंज क्या है? The range of pulse rate in adult human is. तो दोस्तों ये एवरेज होता है 72 बार, लेकिन यहाँ पे 72 नहीं दिया है तो 60 से 80 बार आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है कि स्केपुला अस्थि स्थित होती है। तो दोस्तों स्केपुला बोन is located, तो ये आपके अपर बैक यानी कि ऊपरी पीठ में आपका स्थित होता है। जो क्लेविकल हड्डी होती है, क्लेविकल नामक अस्थि शरीर के स्केपुला और क्लेविकल दोनों हड्डियां क्या होती हैं, अपर बैक में होती हैं। ये जो स्केपुला जो हमारा क्लेविकल हड्डी होती है, जो हमारा स्टर्नम बीच की मोटी हड्डी होती है जिससे पसलियाँ जुड़ी रहती हैं, उसी से निकल करके हमारे कंधों की हड्डी स्केपुला से जुड़ी रहती है।
क्वेश्चन नंबर 21 है, खेलों में संवेग के प्रशिक्षण के लिए श्रेष्ठ विधि क्या है? The best method of training momentum is in sports. तो ये है अनुप्रेषण, जिसे हम कहते हैं इनहिबिशन, अनुप्रेषण, ठीक है, अनुप्रेषण यानी रीडायरेक्शन, ठीक है, रीडायरेक्शन, यहाँ पे रीडायरेक्शन होगा, इंडक्शन नहीं होगा। दोस्तों मैंने ट्रांसलेट किया है, थोड़ा गलत ट्रांसलेट हो गया है कहीं कहीं। क्वेश्चन नंबर 22 है, हॉकी में एक गोल रक्षक के पैरों में फंस जाती है। हॉकी में जो गेंद है एक गोल रक्षक के पैरों में फंस जाती है, तो उसके बाद खेल पुनः आरंभ कैसे किया जाता है? तो दोस्तों उसके बाद खेल जो है बूली के द्वारा आरंभ किया जाता है। जैसे पूछा भी जाता है कि बूली किस खेल से संबंधित है, तो हॉकी से। तो पुनः आरंभ जब हॉकी का गेंद एक गोल रक्षक के जो गोलकीपर होता है उसके पैरों में फंस जाती है, तो पुनः गेम जो है आरंभ बूली के द्वारा होता है। तो यदि हॉकी में खेल के मैदान में यदि गेंद जो है गोल रक्षक के पैरों में अटक जाए तो उसे हम गेंद बॉल जो गेम होता है उसको रुकी हुई मानी जाती है, ठीक है। और उसके बाद पुनः आरंभ जो है बूली द्वारा आरंभ किया जाता है। बूली नियम भंग करने वाले खिलाड़ी और विरोधी टीम के अच्छे खिलाड़ी के मध्य होती है। क्वेश्चन नंबर 23 है, ट्रिपल जंप प्रतियोगिता में टाई को ब्रेक करने के लिए क्या करते हैं? तो जब ट्रिपल जंप प्रतियोगिता में टाई हो जाए, बराबर हो जाए, तो उसको ब्रेक करने के लिए हम अगले एक बार और मौका देंगे, तो अगले श्रेष्ठ निष्पादन पर विचार करेंगे। Next best performance is considered. Question number 24 है, किस खेल में 3 सेकेंड का नियम लागू किया जाता है? In which game 3 second rules in applied. तो दोस्तों यह जो रूल्स होता है वो बास्केटबॉल में होता है, यानी जिस टीम के मध्य बीच में जिस टीम के में बॉल होता है, जब गेंद किसी टीम के अधिकार में होता है तो उस दौरान उस टीम के खिलाड़ी प्रतिबंधित क्षेत्र जो होता है उसमें 3 सेकंड से अधिक समय तक बॉल को नहीं रख सकते। क्वेश्चन नंबर 25 है कि ट्रेकोमा संक्रमण है। दोस्तों ट्रेकोमा जो है आंखों का संक्रमण है, आंखों में हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 26 है, मानव जीवन की मनोभौतिक एकता क्या कहलाती है? तो psychophysical unity of human life is called. तो मनोभौतिक, साइको मतलब मन, भौतिक मतलब फिजिकल मतलब शरीर, यानी कि मन तथा शरीर का विज्ञान को हम मनोभौतिक एकता कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 27 है, लिम्बरिंग डाउन कब करते हैं? तो दोस्तों कोई भी एक्टिविटी करने से पहले हम वार्मिंग अप करते हैं, गरमाते हैं, जिससे शरीर में लचीलापन, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे चोट नहीं आती है। और उसके बाद हम उसको स्लो करने के लिए, हार्ट रेट उच्च रहता है उस समय, तो उसको हार्ट रेट को, श्वसन दर को धीमा करने के लिए, आराम की स्थिति में आने के लिए हम लिम्बरिंग डाउन करते हैं। तो खेल के पश्चात करते हैं, एक्टिविटी के पश्चात। यानी कूलिंग डाउन या लिम्बरिंग डाउन को वार्मिंग डाउन भी कहा जा सकता है। किसी स्पर्धा या प्रतियोगिता या प्रशिक्षण के बाद शरीर के फिर से सामान्य अवस्था में लाने के लिए लिम्बरिंग डाउन या कूलिंग डाउन किया जाता है। कूलिंग डाउन शरीर को धीरे धीरे थकावट या प्रयास की अवस्था से आराम या लगभग आराम की दशा में लाने की प्रक्रिया होती है। इसका अति महत्वपूर्ण उद्देश्य दिल की धड़कन और श्वास दर को सामान्य करना होता है। लिम्बरिंग डाउन यानी ठंडा होना क्रिया किसी प्रशिक्षण कार्यक्रम या स्केल प्रतियोगिता के तुरंत बाद करना अत्यंत आवश्यक होता है, जिससे हमारा रक्त जो है धमनियों में या रक्तवाहिनियों में जमे ना, अच्छा प्रॉपर बना रहे। क्वेश्चन नंबर 28 है, बास्केटबॉल खेल में दूसरे और तीसरे मध्य में मध्यांतर यानी हाफ टाइम का समय कितना होता है? तो दोस्तों बास्केटबॉल खेल 10-10 मिनट के 4 क्वार्टर्स में खेले जाते हैं, कुल 40 मिनट का, 20-20 मिनट के 2 हाफ होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 10, 2, 10, फिर 15 मिनट का आपका हाफ टाइम होता है, फिर 10, 2, 10। ठीक है, तो क्या पूछा है, दूसरे और तीसरे, ठीक है, दूसरे और तीसरे के मध्य जो हाफ टाइम होता है कितना होता है? तो आपका 15 मिनट का होता है। कितना होता है? 15 मिनट का। ठीक है, अब आपको जब पूछ देगा कि पहले और दूसरे और तीसरे और चौथे के बीच में जो हाफ टाइम होता है, क्वार्टर ब्रेक होता है, 2-2 मिनट का होता है। क्वेश्चन नंबर 29 है, मोटापे के निम्नलिखित कारण हैं। Which of the following causes obesity? तो दोस्तों ओबेसिटी यानी मोटापा का मुख्य कारण है कि कम व्यय की अपेक्षा अधिक कैलोरी लेना। ठीक है, consuming more calories than required. तो जितना आपको कैलोरी ले रहे हैं या जितना आप यूज नहीं कर रहे हैं उससे ज़्यादा अगर कैलोरी ले रहे हैं तो वो आपको ओबेसिटी के रूप में, आपके बॉडी फैट के रूप में फैलेगा। इसलिए जितना डाइट लेना चाहिए उतना कंज्यूम भी करना चाहिए। और कंज्यूम जितना आप यूज नहीं कर रहे हैं उससे ज़्यादा ले रहे हैं तो वो आपको फैट के रूप में बॉडी में जमा होने लगता है, जो मोटापे का कारण बनता है।
तो सामान्यतः एक सक्रिय व्यक्ति है, हार्ड वर्किंग व्यक्ति है, उसके लिए 3000 कैलोरी से लेकर 8000 कैलोरी तक प्रतिदिन आवश्यक होती है, जबकि एक नॉर्मल व्यक्ति के लिए 3000 कैलोरी होती है। यह मात्रा व्यक्ति के आकार, भार, आयु, शारीरिक दशा, प्रशिक्षण, प्रतिदिन किए गए कार्यों की तीव्रता पर निर्भर करती है। यदि कितना हाइट है उसका, कितना वजन है, उसके हिसाब से होता है। यदि कोई व्यक्ति अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में कैलोरी ग्रहण करे और कम मात्रा में व्यय करे तो उसे ओबेसिटी यानी मोटापे की संभावना बढ़ जाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 30 है, इनमें से कौन राष्ट्रीय खेल संगठन व्यावसायिक खेल का प्रतिनिधित्व करता है? Which of the following national sports organisation represents professional sports? तो दोस्तों इसमें से कौन राष्ट्रीय खेल संगठन व्यवसाय का प्रतिनिधित्व करता है? तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा option number B, board of control for cricket in India. ठीक है, तो भारत में board of control for cricket in India व्यावसायिक खेल का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था है, जो पूर्व में अपने को एक परोपकारी संस्था के रूप में प्रदर्शित करती रही है और कर में छूट हासिल करती रही थी, लेकिन भ्रष्टाचार और व्यापक वित्तीय अनियमितताओं के कारण विवादों में घिरने के कारण कर विभाग द्वारा वर्ष 2007-8 में इस संस्था पर कर में छूट को समाप्त कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 31 है, अभिप्रेरणा के प्रकार हैं। दोस्तों अभिप्रेरणा यानी कि what are type of motivation. तो दोस्तों अभिप्रेरणा यानी मोटिवेशन दो प्रकार का होता है, बाह्य और आंतरिक, एक्सटर्नल एंड इंटरनल। तो ए और डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। जो आपका अभिप्रेरणा होता है दो प्रकार का, बाह्य और आंतरिक, एक्सटर्नल एंड इंटरनल। बाह्य अभिप्रेरणा का तात्पर्य है कोई व्यक्ति बाह्य जगत की वस्तुओं या व्यक्तियों के कारण अभिप्रेरित होता है, मोटिवेट होता है, जबकि आंतरिक अभिप्रेरणा व्यक्ति के अंतर्मन, अंतःकरण से जन्म लेती है। इसके कारण व्यक्ति में किसी विशेष कार्य को करने की इच्छा जागृत होती है, क्योंकि यह कार्य उसके आंतरिक विश्वास या मान्यताओं के अनुरूप होता है। क्वेश्चन नंबर 32 यानी इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है कि मोच किसकी वजह से होती है? स्प्रेन is caused by. तो आपको पता है, मैंने कई बार बताया हुआ है कि जो दो चीज़ें होती हैं, जो स्प्रेन यानी कि मोच होती है वो लिगामेंट में चोट या अत्यधिक खिंच जाने की से होती है। लिगामेंट जो है दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, जो कि एक होता है खिंचाव यानी कि स्ट्रेन, जो मांसपेशी या टेंडन के अत्यधिक खिंच जाने या चोट से होती है। टेंडन जो होता है स्केलेटल मसल्स यानी कंकाल मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ती है। यहाँ मोच पूछा है स्प्रेन, तो यह लिगामेंट की चोट होती है, यानी कि यहाँ पे अस्थि खिंचाव या फटी हुई संधि स्नायु से यानी लिगामेंट से।
ठीक है, स्ट्रैंड और टर्न ज्वाइंट लिगामेंट। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज के सेशन में 32 MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में कोई डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए, हम सब मिलकर उसको सॉल्व करेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए।